confidence interval estimate of mean value for a given value of x confidence interval यह तो बात हम जानते हैं कि range of values को का जाता है जिसमें कि हमें believe होता है जैसे अगर 95% confidence interval की बात करूँगा तो मैं यह कहूँगा कि 95% confidence है कि जो true value of mean है वो in values या in range of values के अंदर मौजूद है ठीक है अब देखें हमाई पास situation जो है वो यह है कि दो variables है ठीक है fertilizer और corn yield मतलब एक independent variable तो दूसा depend कर रहा है उसके ओपर variable ठीक है चुकि हम जब regression की बात करते तो इसमें हम यह condition लेते हैं ठीक है अब x यह variable है उसकी values given है y variable की भी values given है stable में ठीक है हम assume करेंगे normality को यानि चुकि हमें confidence interval बनाने के लिए critical value चाहिए होगी तो हम यहाँ पर normal जो distribution है उसको assume करेंगे ठीक है और इसमें हम यह जो interval estimate कर रहें यहाँ यह interval जो हम बना रहें 95 confidence interval परसंट 95% confidence interval यह हम true value for y जो है वो मालूम करना चाहरे है ठीक है मतब y क्या चीज़ है जी आप यह बात जानते हैं कि हमाँ पास जो regression line है true regression line वो किसके equal होती y is equal to alpha plus beta times x ठीक है तो अब इसकी value को estimate करने के लिए y hat यह estimated value होगी जो कि हम किस line से estimated जो regression line है उससे हसल कर सकते है कि y hat is equal to a plus b times x ठीक है यह जो y hat है यह estimate कर रहा है y को ठीक है तो यहाँ पर जब हम interval बनाएंगे confidence interval for y ठीक है यहाँ पर मैंने y लिखना था यह में y hat लिख दिया है तो इसमें हम जो point estimate है वो y hat लेंगे average value जो हम लेते हैं यहाँ पर ठीक है इसमें plus minus करेंगे marginal error को ठीक है अब जो marginal error है उसमें critical value जो आ रही है वो दो आएंगी इसलिए कि यहाँ पर हम interval की बात करें low limit और upper limit की बात करें हमारा जो confidence level है 95% और जो significance level होगा जिस alpha कहते हैं वो 5% होगा ठीक है इस alpha में जो यहाँ पर यह लिखावा और इसमें difference है ठीक है यह अलग चीज़े हैं तो देखें अब इसमें हम यह बात करें कि interval के लिहाज से जब हम normal distribution बनाएंगे ठीक है यह जैसे इस interval को आप देख सकते है ठीक है तो इसमें हम 2.5% left right से और 2.5% left से छोड़ देंगे यह जो है यह हमारा confidence level है 95% ठीक है तो यहाँ से अपर लिमिट यह लोड लिमिट हमें हासे होगी ठीक है यह हम T table से जो है यह value देखेंगे चुके sample size जो हमें वो given जो है वो small sample size है इसमें n8 है ठीक है और फिर इ degree of freedom जो जो जिसको हम new कहते है वो n-2 होगा जो हम 2 variable से deal करें वो फिर 6 बन जाएगा ठीक है और इस तीक है से मतलब यह बात हमने देखनी है और standard जो deviation है for y hat या average जो हम ले रहें यहाँ ठीक है चुकि यह average value, estimated value of average y hat है यह हमें मिलती है जो हम x की value को put करते हो, x की value given है हमें ठ find करने के लिए working करनी होगी जो कि मैं already कर चुका हूँ, अगर आप इससे पिछले वीडियो में देखें तो मैंने a और b की value बकाइदा calculate की हुई जो कि मैं भी आप से share कर देता हूं screen पे, जी आप देख सकते हैं कि यह table मैंने इसलिए बनाया कि इसमें, मैं xy variable की value, x square की value और इनका total भी लिखा हूँ है, ठीक है, last row में, यह b की value find करने का formula है, जो कि 16.27 इससे answer आता है, जिस slope जो है, हमारी estimated regression line की, जबके इसमें जो y intercept a है, वो कितना आ रहा है, इस formula से 8.04 है, तो estimated regression line जो है, यह आगी है, ठीक है, यह हमें require थी, चुकि हम x की value पुट करना चाहेंगे, ठीक है, इससे यहां से, मैं से copy कर लेता हूँ, और अब आपिस हम अपने उसी question की तरफ चलते हैं, जी, यह आप देख सकते हैं, कि हमें आपस जो average value आई है, estimated, जो हमारा point estimate होगा, वो 56.855 ठीक है, इस equation में उन्हें x की जगा 3 पुट किया, और जो t की value बेने table से देखी है, टी टेबल से, ठीक है, वो आपके सामने है, वो 2.447 है, ठीक है, जी, अब जो हमने equation number 1 बना रखी है, confidence interval के लिए, इसमें इन values को हमने put करना है, लेकिन इसमें जो standard error है, अभी इसकी value calculate करना बाकी है, तो चलें, अब इसके उपर working कर लेते हैं, कि जो standard error है, for y hat, ठीक है, यह average value, वो कैसे find out होगा, उसका क्या formula है, वो अभी मैं आपके सामने screen पे share कर देता हूँ, जी, यह वो formula है, जिसमें हम standard, जो standard deviation of y on x लिखेंगे, ठीक है, चुके y यहाँ पर dependent variable है, depend कर on x, ठीक है, और जबके यह हमने लिखा यहाँ पर square root of 1 over n plus, यह जो numerator है, इसमें हमने लिखा x not minus x bar whole square, ठीक है, इनके difference का whole square, और यहाँ पर sum, x minus x bar के square का sum है, ठीक है, तो इनकी values जो है, वो भी मैं यहाँ पर dards कर देता हूँ, और फिर देखते हैं, कि मैं पास standard error है, for average वो क्या आता है, जी, यह आप देख सकते हैं, कि जो standard error of y hat है, वो हमाँ पास 6.48 आया है, इस formula मे इसमें जो हमने standard deviation of y on x है, इसकी value कैसे calculate की है, यह भी मैं आपके सामने भी screen पे, इसका formula भी और इसकी values देख की हैं, और यह find out किये 7.05, कैसे होई अभी आप से share कर देता हूँ, जी, यह आप देख सकते हैं, कि formula जो हमाँ पास है, वो यह है, standard deviation of y on x का, ठीक है, इसमें हमने y minus y hat की difference के square का sum जब इस formula से calculate की है, यह value है, 298.32, जबके n minus 2 जो है, degree of freedom, जिसे new में कहा हूँ, वो 6 है, 7.05 इस तरह से answer है था, जो कि मैंने भी formula में दर्ज किया था, जी students, चले है, अब हम 95% जो confidence interval हमने बनाना है, for y, ठीक है, वो अब हम यहाँ पे बनाते है, for average means, यहाँ average की में बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो हमाँ पास इस तरह से आएगा के, जो हमाँ पास estimated value of average है, वो कितनी है, 56.85, यह हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, 56.85, इसमें plus minus करेंगे, जो critical value आई थी, माँ पास 2.447, ठीक है, जी, जबके standard error जो है, वो 6.48 आया है, ठीक है, यह हमाँ पास, इनका product जो बनता है, वो बनता है, हमाँ पास 15.86, ठीक है, अब इस value को 56.85 से minus करें, तो 40.99 बनता है, और add करें अगर इसमें, तो यह बनता है, जी, 72.71, यह वो interval है, जिस पे हमें 95% believe है, कि जो true value for average है, ठीक है, इसमें Y कह रहा हूँ, वो इसमें मौजूद है, ठीक है, इस साथ से real life की ओर भी बहुत से situations हैं, जिसमें, कि आप जब confidence interval की बात करेंगे, या जो interval estimate की बात करेंगे, तो आप यही जो process है, इसे समझ लें, और इसी को आप वहाँ पर apply करेंगे.